हेलो एवरीवन, मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हैं Pathshala Rishikesh. कैसे आप सब लोग? होप करता हूँ आप सब ठीक होंगे और आप सबको पता चल ही चुका होगा कि उत्तराखंड कांस्टेबल फिजिकल की डेट आ चुकी है। संभावित तिथि है 9 अप्रैल 2022, लेकिन उसके आसपास ही जल्द से जल्द फिजिकल करा दिया जाएगा। तो आप तैयारी में लगे रहिए, पाठशाला के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए देखते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। गोरखा काल में जो सैनिक कार्यरत होते थे उन्हें कहा जाता था जागरिया या जागचा, जागरिया जागचा, ढागरिया बागचा, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो गोरखा काल, उत्तराखंड में गोरखा काल रहा है बहुत लंबे समय तक, और गोरखा काल में जो सैनिक कार्यरत होते थे उन्हें कहा जाता था आपका ऑप्शन ए जागरिया या फिर जागचा। जो ऑप्शन बी दिख रहा है आपको, ये क्या होता था, जो दो वर्ष, दो वर्ष के अवकाश में चले जाते रहे सैनिक, उन्हें क्या कहा जाता था, ढाकरिया या फिर बागचा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे। गोरखा प्रशासन में किसी व्यक्ति द्वारा छिपाई गई संपत्ति पर कौन सा कर लगता था? रहता कर, बहता कर, टान कर या फिर कुसही कर। तो देखिए, जब कोई संपत्ति छिपाता है, यानी आज भी आप देखते हैं कि अगर आप कोई प्रॉपर्टी छिपाते हैं तो उस पर टैक्स लगता है और ज्यादा लगता है, तो छिपाई गई संपत्ति पर टैक्स लगता था गोरखा के समय, और वो लगता था आपका ऑप्शन बी बहता कर। इसको आप कैसे याद करेंगे? देखिए, उसके पास इतनी ज्यादा प्रॉपर्टी हो गई है कि वो छुपा रहा है और छुपाई नहीं जा रही है, तो वो बह रही है प्रॉपर्टी, ज्यादा जा रही है, पैसा बह रहा है। कहते हैं ना जनरल भाषा में हम कहते हैं कि पैसा बह रहा है, इतना पैसा है, तो बहता कर। आप दूसरा लगा कि रहता कर, तो रहता कर उससे लगा लिया जाता था जो व्यक्ति गांव छोड़कर जा रहा होता था। ठीक है, जो ये टान कर है, टान कर को तान कर भी बोला जाता है, और ये लिया जाता था बुनकरों से, जो बुनकर होते थे उनसे लिया जाता था। कुसही कर की बात करें तो कुसही कर जो ब्राह्मण होते थे वो जमीन जब हथियाते थे तो उनसे लिया जाता था। अगला क्वेश्चन देखिए, गोरखा किस धर्म के अनुयायी थे? हिंदू, बौद्ध, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो जो गोरखा लोग थे वो हिंदू तथा बौद्ध दोनों ही धर्म के अनुयायी थे, तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर बनेगा। हिंदू में आप वो मानते हैं कि राम, मतलब जो भी हमारे हिंदू धर्म में भगवान है, सनातन धर्म में उन्हें मानते हैं। साथ ही साथ बौद्ध जिनका जन्म नेपाल में हुआ, ठीक है, उनको भी वो मानते हैं। कुसही नामक कर ब्राह्मणों से कितनी नाली जमीन हथियाने पर लिया जाता था? अभी मैंने आपको बताया कुसही कर कि ब्राह्मण क्या होते थे, जमीन को हथिया लेते थे, अपना मतलब वर्चस्व दिखाते थे कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, उस तरीके से। और 260 नाली जब वो हथिया लेते थे तो उन पर लगाया जाता था क्या, कुसही कर। गोरखा प्रशासन में किस कर से सैनिकों का वेतन दिया जाता था? सलामी, पुंगाड़ी, तिमारी या फिर पगड़ी। तो देखिए, जो पुंगाड़ी कर है, पुंगाड़ी कर लिया जाता था कहा, खेतों से कृषि पर पुंगाड़ी कर लिया जाता था, और इसी कर से दिया जाता था सैनिकों का वेतन। बात करेंगे हम सलामी की, तो सलामी भी एक तरीके का गोरखाकालीन कर था जो एक तरीके का नजराना हुआ करता था। तिमारी, तिमारी भी एक कर था जिससे सैनिकों को वेतन दिया जाता था, लेकिन कौन से सैनिक? सिर्फ फौजदार, फौजदार, और कामदार, कामदार, ठीक है। फौजदार को चार और कामदार को दो पैसे दिए जाते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कप्तान हियरसे द्वारा किन्हें रक्त पिपासु की संज्ञा दी है? पवार, चंद, गोरखे या फिर अंग्रेज? तो कप्तान हियरसे द्वारा गोरखाओं को, ऑप्शन सी, गोरखाओं को रक्त पिपासु की संज्ञा दी गई है। क्यों दी गई है? क्योंकि पवा जो गोरखा काल था बहुत ही अत्याचार है, बहुत ही क्रूर शासन था गोरखाओं का। जो गढ़वाल और कुमाऊं की महिलाएं थी उन्हें छत पे जाने की आज्ञा नहीं होती थी गोरखाओं के समय पर। जो व्यक्ति कर नहीं दे पाता था उन्हें जाकर दासों की तरह बेच दिया जाता था। हरिद्वार दासों का बिक्री केंद्र हुआ करता था गोरखाओं के काल में, ठीक है। कृषि की उन्नति के लिए तकावी ऋण किस गोरखा शासक ने दिए? अमर सिंह थापा, हस्तीदल चौतरिया, भैरव थापा या फिर काजी बहादुर भंडारी। तो देखिए बुरे थे गोरखा, लेकिन कोई है ना कि कुछ ना कुछ तो अच्छे काम करेंगी, तो ये एक अच्छा काम किया। और ये किसने किया? तो ये किया आपके ऑप्शन बी हस्तीदल चौतरिया। वही हस्तीदल चौतरिया जिन्होंने अमर सिंह थापा और भैरव सिंह थापा के साथ मिलकर 1790 में कुमाऊं पर आक्रमण किया था। किस तिथि को सुदर्शन शाह ने राजधानी श्रीनगर से टिहरी हस्तांतरित करी? ठीक है, पहले श्रीनगर थी पूरे गढ़वाल की राजधानी, लेकिन अंग्रेजों ने छल से क्या करा, सिर्फ टिहरी ही किसे दिया, सुदर्शन शाह को दिया। और सुदर्शन शाह ने श्रीनगर से राजधानी टिहरी स्थानांतरित करी। और कब करी? तो ये करी थी आपका ऑप्शन ए 28 दिसंबर 1815। अगर आप लोगों को ये क्वेश्चन पता है, अगर आप लोग चाहते हैं तो जब तक मैं चीजें एक्सप्लेन कर रहा हूं तब तक आप आंसर देने की कोशिश करें और अपने आंसर को फिर चेक करें। किस टिहरी नरेश द्वारा बाड़ाहाट मंदिरों का जीर्णोद्धार कराया गया? प्रद्युम्न शाह, सुदर्शन शाह, प्रताप शाह या फिर नरेंद्र शाह? तो देखिए सुदर्शन शाह, क्यों सुदर्शन शाह जो था वो कलाओं में बहुत ज्यादा रुचि रखता था, कलाविदों का शिरोमणि। 1820 में एक ब्रिटिश यात्री आता है जिसका नाम था मूर क्राफ्ट, मूर क्राफ्ट, ठीक है। मूर क्राफ्ट क्या करता है, सुदर्शन शाह को देखता है और कलाविदों का शिरोमणि नाम देता है सुदर्शन शाह को। तो आंसर होगा इसका सुदर्शन शाह, ठीक है। बाड़ाहाट प्रशस्ति लेख में किस राजा को कलाविदों का शिरोमणि बताया गया है? देखिए मैंने बता दिया आपको किसको, तो ये होगा आपका ऑप्शन सी सुदर्शन शाह। बहुत इजी क्वेश्चन रहा। किस टिहरी नरेश के काल में टिहरी में 600 जवानों की एक पलटन बनाई गई? प्रताप शाह, नरेंद्र शाह, भवानी शाह या फिर कीर्ति शाह? तो भवानी शाह, बहुत ही छोटा कार्यकाल था भवानी शाह का, लेकिन उस समय भी उन्होंने कुछ काम किए। उसमें से एक था कि 600 जवानों की एक पलटन बनाई। जो भवानी शाह थे वो बहुत ही कह सकते साधु प्रकृति के व्यक्ति थे। अठारह सौ उनसठ से इकहत्तर तक उनका कार्यकाल रहा, बहुत ही छोटा कार्यकाल था, ठीक है। किस टिहरी शासक द्वारा अपने राज्य को 22 पट्टियों में विभक्त किया गया? प्रताप शाह, नरेंद्र शाह, मानवेंद्र शाह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए 22 पट्टियों में नहीं, 22 अलग अलग कह सकते हैं आप डिस्ट्रिक्ट बना दिए थे 22 पट्टियों की तरह। और ये करा था आपका प्रताप शाह ने, और प्रताप शाह ने फिर 22 पट्टियों के लिए कारदार नियुक्त किए, कारदार नियुक्त किए, ठीक है। और कारदारों का जो मतलब कह सकते हैं कारदार इज इक्वल टू पटवारी थे, ठीक है। पटवारी की आपकी परीक्षा आनी है, परीक्षा होनी है पटवारी की बहुत जल्द, तो तैयारियों में लगे रहिए, जुड़े रहिए Pathshala Rishikesh के साथ ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, पंवार राजवंशों की कुल देवी थी राज राजेश्वरी, धारी देवी, भगवती या फिर काली। तो पंवार राजवंशों की राज जो कहते कुल देवी या अधिष्ठात्री देवी थी तो वो थी आपकी ऑप्शन ए रा, राज राजेश्वरी। ठीक है, ऑप्शन ए राज राजेश्वरी। अजय पाल ने देवलगढ़ में राज राजेश्वरी का मंदिर भी बनाया था। अगर आप लोगों ने अजय अजय पाल को अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको ये याद होगा। किस शासक ने गढ़वाल क्षेत्र को बोक्सा जादूगरों से मुक्त कराया था? देखिए जो बोक्सा थे, बोक्सा जनजाति है, उसी में कुछ लोग थे जो जादूगरों का काम करते थे। जादूगर कैसे थे कि ये आते थे लोगों को मतलब बेवकूफ तरीके से बनाते थे कि आते थे जादू दिखाते थे और डरा देते थे और फिर उनसे पैसे लेते थे कि हम ऐसा करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा, ऐसा करेंगे तो ठीक हो जाएगा। तो इस चीज से मुक्त कराया था आपका ऑप्शन बी सुदर्शन शाह ने। ठीक है, अगला देखिए, पंवार नरेशों में पहले शासक कौन थे जिन्होंने अपने राज्य में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की? बहुत ही ज्यादा कॉमन क्वेश्चन हो चुका है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये आपको तुरंत आना चाहिए, नहीं आता तो आज ही याद कर लो, दोबारा कभी गलत ना हो। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए प्रताप शाह। ठीक है, ब्रिटिश पर्यटक मूरक्राफ्ट टिहरी किस वर्ष आया था? देखिए अभी आपको मैंने पीछे बताया कि टिहरी आया था कौन, मूरक्राफ्ट 1820, तो मैं आपको बता ही चुका हूं, तो आप इसको बहुत आसानी से कर लेंगे। 3 फरवरी 1820 को मूरक्राफ्ट टिहरी आया था। मौलाराम को किस राजा ने उचित सम्मान नहीं दिया, उसकी निंदा सुदर्शन दर्शन कविता में की है। ठीक है, तो मौलाराम को पाँच राजाओं का संरक्षण था, लेकिन एक राजा ने उसे संरक्षण नहीं दिया और वो थे आपके ऑप्शन बी सुदर्शन शाह। ठीक है, क्यों नहीं दिया? तो इसके पीछे एक वजह मानी जाती है कि जो मौलाराम थे उन्होंने गोरखाओं का साथ दिया था, गोरखाओं के मतलब उस समय जब गोरखा को यहाँ शासक था तो वो गोरखाओं के साथ ही रहने लग गए थे, तो दोबारा अपनाया नहीं कि उन्होंने सुदर्शन शाह ने। मौलाराम ने किस राजा को सूर्य, कृपण, खसिया राजा, पागल राजा, नृप ऐसी ऐसी उपाधियाँ दी थी? किसने? मौलाराम ने। और किसे दी थी? तो ये दी थी सुदर्शन शाह ने। क्यों? क्योंकि संरक्षण नहीं दिया। अब जब कोई संरक्षण नहीं देगा तो उसे क्या होगा, कुछ ना कुछ तो कहना ही है ना, वही वाली बात। सुदर्शन शाह और अंग्रेजी के मध्य, अंग्रेजों के मध्य एक संधि हुई, इसमें टिहरी गढ़वाल पर सुदर्शन शाह का अधिकार होगा। यह संधि हुई थी 4 मार्च 1820, 4 मार्च 1816, 25 दिसंबर 1816, या इनमें से कोई नहीं। तो यह संधि हुई थी आपकी 4 मार्च 1820 को। ठीक है, 4 मार्च 1816 की अगर हम बात करेंगे तो इस दिन नेपाल ने जो है वो संगोली की संधि को स्वीकार किया था। ठीक है, टिहरी की गद्दी पर कुछ समय तक आसीन रहा शेर शाह को कहा नजरबंद किया गया? ठीक है ना, टिहरी की गद्दी पर कुछ समय शेर शाह रहे थे और ये नजरबंद किए गए थे आपके ऑप्शन बी देहरादून में। रैमजे के सहयोग से निम्न किसने कृषकों के लिए 12 आना बीसी व्यवस्था शुरू की थी? सुदर्शन शाह, प्रताप शाह, भवानी शाह या फिर शेर शाह। तो 12 आना बीसी व्यवस्था शुरू की गई थी किसके द्वारा? तो ये गई थी प्रताप शाह के द्वारा। ठीक है, किस टिहरी नरेश ने ब्रिटिश गढ़वाल की भांति देवप्रयाग में संस्कृत हिंदी पा, हिंदी की पाठशाला खोली? नरेंद्र शाह, भवानी शाह, प्रद्युम्न शाह या प्रताप शाह? तो देखिए देवप्रयाग में जो संस्कृत हिंदी पाठशाला खोली गई थी वो खोली गई थी आपके ऑप्शन बी प्रताप शाह ओ, भवानी शाह द्वारा अठारह में। ठीक है, अठारह में उनसठ से इकहत्तर इनका कार्यकाल था। प्रसिद्ध चित्रकार चैतू और माणकू को किस राजा का आश्रय प्राप्त हुआ? तो देखिए जो सुदर्शन शाह थे उन्होंने मौलाराम को तो संरक्षण नहीं दिया, पर चैतू और माणकू को दे दिया था। तो ऑप्शन बनेगा आपका ऑप्शन सी सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह द्वारा रचित सभासार की भाषा थी। सुदर्शन शाह बहुत ही अच्छे कवि थे, सूरत कवि के नाम से रचनाएं करते थे। उनकी एक पुस्तक थी सभासार, और इसकी जो भाषा थी वो थी क्या? सी, यानी गढ़वाली और ब्रज दोनों भाषाओं में लिखी थी सभासार। टिहरी रियासत में पहला प्रिंटिंग प्रेस किसने स्थापित किया? प्रताप शाह, कीर्ति शाह, नरेंद्र शाह या फिर भवानी शाह? तो टिहरी रियासत में पहला प्रिंटिंग प्रेस भी स्थापित किया था प्रताप शाह ने। प्रताप शाह ने बहुत सारे बहुत ही अलग अलग कार्यक्रम काम किए थे कहा टिहरी रियासत में, उसमें से एक था प्रिंटिंग प्रेस। कौन परमार राजा अकबर अकबर तथा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के भांति अपने दरबार में रत्न रखते थे? फतेह शाह, प्रदीप शाह, मान शाह या फिर श्याम शाह? तो देखिए जो मतलब कहते हैं कि ऐसा राजा जिसके दरबार में नवरत्न थे तो वो थे आपके ऑप्शन ए फतेह शाह। इन्हें गढ़वाल का अकबर भी कहा जाता है। क्या कहता है? गढ़वाल का अकबर। ठीक है, अब बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होगा क्या कि गढ़वाल का अकबर तो कीर्ति शाह को भी कहा जाता है, दोनों को ही कहा जाता है क्योंकि दोनों ने अकबर की भांति काम किए थे। इनके दरबार में नवरत्न थे और कीर्ति शाह ने क्या करते थे, एक सर्वधर्म सम्मेलन की बैठक बुलाई थी। टिहरी रियासत का पहला खैराती शफाखाना किसके द्वारा खोला गया? तो देखिए शफाखाना भी उसी के द्वारा खोला जाएगा जो सारे काम कर रहा है, यानी आपका ऑप्शन बी प्रताप शाह द्वारा। टिहरी रियासत का पहला भूमि बंदोबस्त किस शासक ने किया था? सुदर्शन शाह, भवानी शाह, प्रताप शाह, ये इनमें से कोई। तो देखिए टिहरी रियासत जिससे शुरू हुई यानी सुदर्शन शाह से, उन्होंने ही पहला भूमि बंदोबस्त किया कि कब? 1823 में। ठीक है, पांच भूमि बंदोबस्त कुल हुए हैं किसमें? टिहरी रियासत में। नेपाल के राजा रणबहादुर द्वारा संन्यास लेने पर अपना नाम क्या परिवर्तित किया गया? निर्गुणानंद, योगेश्वर, पवनेश्वर या प्रकाशेश्वर? तो निर्गुणानंद नाम अपनाया था किसने? रणबहादुर थापा द्वारा। टिहरी रियासत में माइनर्स व सेपर्स फोर्स का गठन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन पढ़िए आप। कीर्ति शाह, प्रताप शाह, सुदर्शन शाह या इनमें से कोई नहीं। तो कीर्ति शाह द्वारा स्थापित की गई थी माइनर्स व सेपर्स फोर्स कहा? टिहरी में। ठीक है ना।
कीर्ति शाह को कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि भी दी गई थी गोरी सरकार द्वारा, ठीक है। उन्हें 21 तोपों की तोपों की सलामी भी दी गई थी। मेयो कॉलेज से पढ़े हुए थे कीर्ति शाह। कीर्ति शाह का अंग्रेजों से मतलब बहुत अच्छा खासा जुड़ाव था, ठीक है। किस टिहरी शासक के कार्यकाल में स्वामी रामतीर्थ टिहरी पधारे थे? कीर्ति शाह, भवानी शाह, नरेंद्र शाह या फिर प्रताप शाह। देखिए बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अलग क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, मतलब अगर एग्जाम में आते तो हिलते नहीं अगर पता ना हो तो, अगर आप आज ही इन्हें प्रैक्टिस कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। तो टिहरी स्वामी रामतीर्थ आए थे ऑप्शन ए कीर्ति शाह के समय पे, कब? 1902 में, ठीक है ना। 86, 1886 से 1913 तक कार्यकाल था किसका? कीर्ति शाह का, और 1902 में आए थे स्वामी रामतीर्थ। टिहरी राज्य में एक न्यायालय भवन का निर्माण कराया जिसे चीफ कोर्ट कहा गया। ये किया था किसने? तो ये भी किया था आपके ऑप्शन सी प्रताप शाह ने। प्रताप शाह ने चीफ कोर्ट की निर्माण कराया था, प्रिंटिंग प्रेस खोली, अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत करी, ठीक है। मॉडर्न वर्नाकुलर स्कूल भी खोला था और भी बहुत से काम किए थे। खैराती शफाखाना खोला। टिहरी प्रिंटिंग प्रेस से पाक्षिक पत्र में रियासत टिहरी पत्र किसने प्रकाशित किया? तो देखिए प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना करी किसने? प्रताप शाह ने। लेकिन प्रिंटिंग प्रेस से पाक्षिक, पाक्षिक यानी होता है पंद्रह दिन का, पंद्रह दिन में रियासत टिहरी पत्र किसने प्रकाशित किया? तो ये किया था आपका ऑप्शन सी कीर्ति शाह ने। किस लेखक द्वारा प्रद्युमन शाह के कार्यकाल का कार्यकाल को गए को कुशासन में डूबा हुआ बताया गया? ठीक है, कुशासन में डूबा हुआ बताया गया। तो ये है हार्डविक हैमिल्टन, शिव प्रसाद डबराल, राहुल सांकृत्यायन। तो ये होगा आपका ऑप्शन सी शिव प्रसाद डबराल। क्यों बताया गया? तो देखिए प्रद्युम्न शाह, एक तो प्रद्युम्न शाह पहले कुमाऊं के राजा थे, प्रद्युम्न चंद के नाम से राज किया, फिर यहाँ पे जय उनके भाई की मृत्यु होने के बाद वापिस आए, फिर जैसी वो आए यहाँ पे भूकंप आ गया, गोरखाओं ने आक्रमण कर दिया, मतलब डिसबैलेंस ही रहा उनका शासन, ठीक है ना, डगमगाता रहा, इसलिए कुशासन में डूबा हुआ बताया गया। किस पुस्तक से ज्ञात होता है कि फतेह शाह ने गुरु राम राय को गुरुद्वारा के लिए तीन गांव दान दिए थे? Valley of Doon, memoirs of Dehradun, memoirs of the Raj Kumaon, इनमें से कोई नहीं। तो ये हो जाएगा आपका option B memoirs of Dehradun, G R G Williams, G R G Williams द्वारा लिखी गई है। कौन सी? मेमोयर्स ऑफ देहरादून, ठीक है ना। इसमें बताया गया था कि फतेह शाह ने गुरु राम राय को गुरुद्वारे के लिए कितने तीन गांव दान में दिए। राज्य में आरोही परियोजना कब प्रारंभ हुई? ठीक है ना, 2001, 2002, 2003 या 2009। तो आरोही योजना प्रारंभ हुई थी आपका ऑप्शन बी 2009 में, और किससे संबंधित है? तो यह है आपकी कंप्यूटर शिक्षा से, ठीक है ना, कंप्यूटर शिक्षा से संबंधित है। किस पवार शासक के समय कृपाराम डोभाल तानाशाही की तरह कार्य करने लगे? प्रद्युम्न शाह, जयकृत शाह, ललित शाह या फिर पराक्रम शाह? तो इसका आंसर बनेगा आपका डोभाल तानाशाही की तरह कार्य करने लगे थे जयकृत शाह के समय पर, ठीक है। पवार शासनकाल में एक गढ़वाली रुपया था पचास टका, चालीस टका, दस टका या फिर बीस टका। तो एक गढ़वाली रुपया हुआ करता था आपका ऑप्शन बी चालीस टका के बराबर। अगर हम बात करेंगे पचास टका की तो ये होता था एक फर्रुखाबादी रुपया, एक फर्रुखाबादी रुपया, ठीक है ना। बात करेंगे दस टका तो दस टका एक तिमासी का होता था दस टका, एक तिमासी का बराबर होता था दस टका, ठीक है। किस पवार शासक दून में ने दून में पृथ्वीपुर नमक नगर की स्थापना कर थी? पृथ्वीपुर किसने बसाया था? पृथ्वीपति शाह, महीपति शाह, फतेह शाह। तो ये ऑप्शन से आंसर हो रहा है, बहुत इजी क्वेश्चन, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए पृथ्वीपति शाह। पराक्रम शाह और सिरमौर के शासक के मध्य किस वर्ष खुशालपुर का युद्ध हुआ? ठीक है, सिरमौर आपके हिमाचल में है एक जिला सिरमौर, देहरादून और हिमाचल से सीमा बनाता है, ठीक है। और ये खुशहाल सिरमौर के शासक और पराक्रम शाह के बीच युद्ध हुआ था, तो ये हुआ था आपका ऑप्शन बी सत्रह सौ तिरानवे में। किस कमिश्नर ने टिहरी नरेश भवानी शाह का राज्याभिषेक किया था? ट्रेल, रैमजे, गार्डनर या फिर बैटन? तो देखिए भवानी शाह का कार्यकाल था अठारह सौ छियासी से इकहत्तर, ठीक है, और उसका रैमजे कार्यकाल था छप्पन से चौरासी, ठीक है। लेकिन रैमजे ने कार्यकाल किया था किसका राज्याभिषेक? टिहरी नरेश भवानी शाह का, क्योंकि रैमजे 94 तक अठारह सौ चौरानवे तक लगभग यहीं पे रहे थे। देहरादून स्थित गुरु राम राय मंदिर के महंत को भी हत्या के एक जुल्म में गोरखाओं के किस द्वीप का सामना करना पड़ा था? देखिए गोरखाओं की एक दिव्य दीप प्रथा होती थी जिसमें न्याय के लिए वो अलग अलग तरीके से न्याय के लिए करते थे, कढ़ाई दीप, गोला दीप, तराजू दीप, जिसके बारे में आपके लिए एक शॉर्ट में एक वीडियो पहले ही बना चुका हूं। तो जो गुरु ये थे गोरखा गुरु राम राय महंत के मंदिर थे, उन्हें दिया गया था क्या? कढ़ाई दीप। कढ़ाई दीप में क्या हुआ करता था, एक कढ़ाई होती थी उसमें गर्म रेत होती थी, उसमें हाथ डाल दिए जाते थे जो मुजरिम होता था, और उनका ये मानना था अगर वो सच्चा है, अगर वो मुजरिम नहीं है तो उसके हाथ नहीं जलेंगे, ठीक है। सुदर्शन शाह द्वारा किस वर्ष उत्तरकाशी स्थित विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किया गया? 1848, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ अड़तीस या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए अठारह सौ सत्तावन में किया गया था सुदर्शन शाह द्वारा विश्वनाथ मंदिर का निर्माण। जानते हैं आप सुदर्शन शाह क्या थे? कलाविदों के शिरोमणि। किसके कार्यकाल में लक्ष्मू कठैत के नेतृत्व में बारार तथा ढांडक के सीमावर्ती लोगों ने आंदोलन प्रारंभ किया? प्रताप शाह, कीर्ति शाह, भवानी शाह या फिर नरेंद्र शाह? तो प्रताप शाह के समय पर हुआ था क्या? ढांडक आंदोलन, ठीक है, लक्ष्मू कठैत के नेतृत्व में। किसने अपने आभूषण बेचकर टिहरी राजधानी में बद्रीनाथ, केदारनाथ, रंगनाथ आदि मंदिरों का निर्माण कराया था? राजमाता खनेती, राजमाता कनक देई, राजमाता गुलेरिया या राजमाता जिया कनकदानाई? तो राजमाता गुलेरिया कीर्ति शाह की संरक्षिका, ठीक है, इन्होंने अपने आभूषण बेचकर और ये निर्माण करवाया था, ठीक है। प्रताप शाह के कार्यकाल में गढ़वाल राजवंशावली की रचना किसने करी? कवि क्षेमराज, कवि देवराज, कवि मतीराम या हरि कृष्ण रतूड़ी? तो गढ़वाल राजवंशावली काफी प्रसिद्ध पुस्तक है, पूछ सकते हैं एग्जाम में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। तो ये थे आपके ऑप्शन बी कवि देवराज। और अगर आप ये क्वेश्चन छोड़ के आ रहे हैं तो मतलब आप कई लोगों से पीछे हो रहे हैं, ये क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए।
अब तो बिल्कुल नहीं छूटना चाहिए, अब हमने करा दिया है। किस शासक के शासनकाल में सकलाना क्षेत्र के लोगों ने आंदोलन प्रारंभ किया था? प्रताप शाह, कीर्ति शाह, सुदर्शन शाह या फिर भवानी शाह? ठीक है, तो सकलाना विद्रोह हुआ था किसके समय पर? तो ये हुआ था ऑप्शन सी, सुदर्शन शाह के समय। किस वर्ष गढ़वाल को दो भागों में विभक्त किया गया? 1815, 1816, 1817 या फिर 1840? तो 1815 में हो गया था क्या गढ़वाल दो भागों में विभक्त, कौन कौन से? तो एक था ब्रिटिश गढ़वाल और एक था टिहरी गढ़वाल। किस टिहरी शासक द्वारा भू व्यवस्था के लिए जिला पैमाइश कराया गया? प्रताप शाह, कीर्ति शाह, नरेंद्र शाह या इनमें से कोई नहीं? तो प्रताप शाह के समय जिला पैमाइश करवाया गया था। ठीक है, ये थे उत्तराखंड से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आप और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल Pathshala Rishikesh group C से जुड़ सकते हैं। वहां रोज रात को साढ़े नौ बजे क्विज होती है, जिसमें पार्टिसिपेट करके आप अपनी तैयारी को और मजबूती दे सकते हैं। धन्यवाद।